नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है lava Z50 mobile. आपके पास लावा का कोई सा भी मोबाइल है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में यहाँ पे अगर आपको mobile hanging से रिलेटेड प्रॉब्लम देखने को मिल रही है तो यहाँ पे इसको कैसे fix करना है, तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो mobile hang से छुटकारा पाने के लिए आपको यहाँ पे दो तीन चीज़ें कर लेनी है। तो सबसे पहले क्या करना है कि जो एप्लीकेशन आप यूज़ नहीं कर रहे हो, बहुत ही ज़्यादा रेयर केस में आप यूज़ करते हो, तो उसे यहाँ पे अनइंस्टॉल कर दोगे। जैसे कि ये एप्लीकेशन है, आप ऐप इन्फो पे जाके यहाँ पे अनइंस्टॉल पे इसको क्लिक कर दोगे। इसी तरह से आप बाकी की एप्लीकेशंस भी देख लोगे, जो आपके काम की नहीं है उसे अनइंस्टॉल कर दोगे। और या फिर जो सेटिंग की है आप रीसेट उसको अनइंस्टॉल नहीं कर सकते हो तो वहाँ पे आप जाके उसको फोर्स स्टॉप कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको दिखा देती हूँ, जैसे साउंड रिकॉर्डर है, इस पे जब आप क्लिक करोगे, ऐप इन्फो पे जाओगे तो यहाँ पे आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले इसका जो स्टोरेज है आप इस पे क्लिक करोगे और क्लियर डेटा पे क्लिक करोगे और ओके कर दोगे। ये भी एक तरह का स्पेस आपका भर के रखते हैं फ़ोन में। तो इस तरह से जो भी आपका एप्लीकेशन अनइंस्टॉल नहीं हो सकता, पहले तो उसका स्टोरेज खाली करो और फिर उसके बाद फोर्स स्टॉप पे क्लिक करके आप ओके कर दो, ठीक है। और इसके बाद आप बैक कर दो। इसी तरह से बाकी के एप्लीकेशन के साथ भी कर लेना। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे चले जाना है, ये जो फाइल वाला ऑप्शन है आप इस पे चले जाएंगे और इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको कॉर्नर पे क्लीन का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्क्रॉल करके इसको क्लीन कर लेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं इतना एमबी फ्री मिल जाएगा आपको क्लीन करने के बाद। आप इसको क्लीन कर लेंगे। इतना करने के बाद आप यहाँ पे बैक कर लेंगे और चले जाएंगे यहाँ पे सेटिंग पे। और सेटिंग में जाने से पहले एक चीज़ का सजेशन मैं आपको दे देती हूँ कि यहाँ पे आपको मेमोरी कार्ड का यूज़ नहीं करना है। मेमोरी कार्ड से आपका फ़ोन जो है हैंग करने की संभावना बढ़ जाती है। अगर आपको मेमोरी कार्ड का यूज़ करना भी है स्टोरेज बढ़ाने के लिए तो आप एप्लीकेशन रन नहीं करेंगे, यानी कि इंटरनल एक्सेस के लिए उसे यूज़ नहीं करेंगे। आप वहाँ पे अपना जो फ़ोटो वीडियो वगैरह है स्टोर करके आप रख देंगे, ठीक है। उससे कोई एप्लीकेशन रन नहीं करना है आपको। और इसके बाद यहाँ पे आप चले जाएंगे सिस्टम पे, और सिस्टम पे यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले डेवलपर ऑप्शन ऑन करवाने वाली हूँ। तो इसके लिए आप यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको बिल्ड नंबर पे ऐसे छः सात बार क्लिक करना है। डेवलपर ऑप्शन आपका ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप अपना वेरिफिकेशन कोड वगैरह जो भी आपने डाला हुआ है वो डाल देंगे। डेवलपर ऑप्शन आपका ऑन हो गया है। एक बार आप बैक करेंगे तो ये रहा आपका डेवलपर ऑप्शन। आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको फोर जीपीयू रेंडरिंग को ऑन कर देना है और इसके बाद स्क्रॉल करेंगे।
और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन और करना है, यहाँ पे आपको डोंट कीप एक्टिविटीज़ पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे बैकग्राउंड में जो बेफालतू की एक्टिविटी होती रहती है, बाकी एप्लीकेशन वगैरह पे रन करता रहता है, आपका जो डेटा है वो आपका बंद हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इसे ऑन कर लेंगे और बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट पे आप लिमिट लगा देंगे। तो यहाँ पे जब आप मिनिमाइज़ कर देते हैं तो बैकग्राउंड में आपके जो एप्लीकेशन आप मिनिमाइज़ करते हैं वो चलते रहते हैं, तो यहाँ पे उस पर आप लिमिट लगा सकते हैं। तो यहाँ पे एटलीस्ट दो कर दूँगी मैं, तो ताकि मेरी अगर डाउनलोडिंग वगैरह मैं कर रही हूँ ना रुके। तो यहाँ पे एटलीस्ट आपको दो बैकग्राउंड प्रोसेस पे लिमिट लगा देनी है और इसके बाद यहाँ पे आप बैक कर लेंगे और अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लेंगे। इस टाइप से आप अपने mobile hanging की प्रॉब्लम को fix कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।